शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें झाले जए समेब कांओकी नब खड़िए को दो कीजिय सब्सक्राइब ऑ dat धिर एडिस्ट वर्यागर प्रõ़िए Rवॉ·Lज व्रिyas कांवश फड़िए dabar झाल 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 सर यह झाल झाल उनके पास होता था थो हमें मदद माँंग्ने की जुरट नहीं पड़ती प्लीज सर सब्सक्राइब रूपीज गुड़ गुड़ अच्छा काम कर रही हो तो हाथ छोड़ी हाथ छोड़ी सर मेरे साथ चल तुझे मुह मांगी की मत दूंगा तु यही इसे अदुतार दूंगी लोफर तु ने उसे गाली क्यों थी हम सब की मिलाएंगे तब भी इतने नहीं होंगे तु आग लगे उसके पैसो को क्यों पैसे देने के बाद मेरा हाथ कीछ रहा था साला बुड़ा होने चला है कह रहा था चलोगी क्या एक पल भी और यहां रुपता ना तो यही इसे दोतार देती जाने दे पांस और पी अदिया ना तो क्या उसकी पूझा करेंगे आज पांसो देकर मेरा हाथ पकड़ा है कल हजार देकर मेरा शरीच होएगा कैसे जाने को मुन्ने भाई लड़की बढ़िया है अब तो नेता जी के घर में चिकन बिर्यानी बनेगी तुन्हे काम बिल्कुल भी सही नहीं किया अब तु इस तरह मासुम बनके खड़ा मत रहे मुन्नी भाई पहले उसे नेता जी के पास लेके जाईए अगर वहां से कुछ बचेगा तो मुन्नी भाई दर भी महरबानी कर देना हर चीज़ पर तु अपनी नजर मत गड़ाया कर मेरा सार्थी बिल्कुल काले नाग जैसा है राजा जब मेरे साथ है तो बहुतों के छक्के छूड़ जाते हैं यह ले और निकल जा यहां से सेधी तरह ठीक है मुन्नी भाई राजा हमा जी क्या करता है तू जड़ा चुप में क्यों चिर्ना आरा है नहीं नवेली है खुछ दिनों तक तो फड़ पड़ाएगी हलो क्यों मिनिस्टर सहाब लगता है खुश्पु वहां तक पहुँच गई है की नहीं काम हो गया क्या मेरी नजर पड़ गई तो कोई भी हनसनी हो चकर लेती हूँ इसलिए तुम्हें काम दिया मैंने पहला हक तो आप ही का बनता है मिनिस्टर सहाब राजा लड़की की पकड धीली करते बात पक्की हो गई हमें उसे लेकर जाना है क्या हुआ कहीं तेरा दिल तो नहीं आ गया क्या बात है जब भी कोई नई नवेली आती है वक्स से पहले आ जाते है मिनिस्टर सहाब बहुत दिनों से कोई नया स्वाद नहीं लिया बांसी से उप चुका हूँ अब ये तीसरा चांस है ऐसा है था थोड़ा इंतिजार कीजे नई नवेली को बहुत जल्द आपके सामने हाजिर करते हूं कच्छी कली है थोड़ा संभल के पेश आईएगा वरना ज़ी के वारे में गुझ का तो काट के रख दूगा तुझे यह इंपे अगर तुम्में की अच्छी माग के बेटी होते तो इस तरह का नीच काम कभी नहीं करते जी विए घ्राव का मैं तो किसी की सिंद़ी काला सही है क्या यह थी एक समाज सेवा ही तो है तुम्हारी चोखट पे आके पैसा उड़ा ना और लड़कें की जिंदगी आबाद करना समाज सेवा है तिनी बेसबरी की भी क्या बात है, आती होगी तैयार होके थोड़ा इनको पिलाओ, मुझे छोड़ दो लो, पुलीस, माजे में दो वक्की रोटि किलाती हैं, यह नमक का करज है, जे छोड़ दो, वो तुम्हें रोटि नहीं खिला रही, जहर खिला रही है, कल कहे कि तुम्ह तो मुझे यांसे बाहर निकालो मैं अपनी इजद कवा कर एक बल पी ची नहीं सकती उस से चादो तुम मुझे मार दो मुझे छोड़ दो प्लीज वो तुमें रोटी नहीं खिलारी जहर खिलारी है कल कहेगी तुमारी बेहन को यान लाके बैठा तो बेठाओगे अगर तुम सही मापाप के उलादो तो मुझे आसे बाहर निकालो मैं अपनी इजद कवा कर एक बल पी ची नहीं सकती हम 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 मुझे छोड़ दो सा माजी क्या है राजा बेटा उस लड़की को छोड़ दो माजी क्या कहा तुने उस लड़की वह एक काम बहुत अजीब लग रहा है माजी इसलिए जबरस्ती करना ठीक नहीं है दिखने बहुत शरीफ घर की लड़की लगती है उसे जाने दो माजी मेरे टुकडो पे पलता आया है तू सुन चुप चाप मेरी जूठान खाकर तू यहां पड़ा रहे मेरे धंदे में जरा भी टांग अडाईना तू समझ लेना चल जा तुझे पाल पोस्के बढ़ा किया इस घर की रखवाली के लिए तुमने मुझे खिलाया है पाला है लेकिन मुझे फिर भी उस लड़की पर जहर लग रही है उसे छोड़ दे लड़कियों इसको कमरे में बंद कर दो दो चार दिन भूखा प्यासा रखना तब इसके होश्टिकाने आएंगे ले जाओ इसे ले जाओ राचा बात सुन छोड़ इनको अरे कहां मर गया सब अरे यह लेकि इसको जोने मर दे रहा है इसको लेजा अंदर राचा तुम बहुत कलत कर रहे हैं मेरी बात सुनके राख छोड़ूगी नहीं तुझे अरे तुम लोग जाओ उनके पीछे पकड़ा छोड़ना मत मेरे से दुश्मनी महंगी पड़ेगी कर दोड़े कर दो तुमनी महंगी तुमनी महां जुमनी कर दोड़ेगी प्रहे प्रह पर दोड़े इसको प्रहें कि अरेता है रह्ष्ष्टर एन्युमनी महां वहिंग कर दो शो जो, और रखी कर दो एाद सकता कर दो, और प्रे जो, और प्रेंजनना झात एा… तब अवाँ मैं अजैं अवाँ कहा रांड़ मैं कर दो घ x7 आयूआ कर उडिया, कि तो हुरशभ आट कर प्रिया, कि दूँ़ए आट कर दो दो हेवाद कि द्पट equipped दो धर दी वोह 10 सी है पार अे तजान गुट ! कर्ग ड्सुकत है गजज बंचत। एडियूँ एडियू झाल नहहुँ पाल कि presents कि आओ न कौन सा है तुम्हारा गर वो दिखाई दे रहा है न वो ही मेरा गर ये वाला जी हाँ वो ही है आओ न जल्दी आओ दादी मा एजाबी एजाबी जल्दी आओ देख तरी बेटे अपना मुझ काला करके आई है जल्दी आओ देख अरे मैंने मना किया थाना कि कॉलेज मज जा कॉलेज जाओंगी जाओंगी तुम्हार मर गई है तु भी उल्टा सीधा बोल रही है मेरी बात तो सुनो अब तु से पूछले ने के रहे क्या बहुत ने गी है तुछ तो उसे हुआ क्यो तु असा कर आए गी हाँ जिसके साथ मुझ काला कर वह ए इसको अपने साथ लेकर यहां पर गई तु एरको शरम नहीं आथी पहले तो अपना मूँ बन कर, अंदर बैटके आराम से बात करेंगे, गर के अंदर चलो, चलो, तुम भी चलो, तुम भी दुनिया को तमाशा दिखाती हो, चलो अंदर, चलो, मुझे माफ कर दे बेटी, मुझे लगा तु घर से भाग कर किसी से शादी कर लिए है, कोई बात तुम्हारी जेगा कोई और होती, तो वो भी यही सोचती, मुझे माफ कर दो बेटा, मैंने तुमको क्या क्या नहीं कहा, मैं समझ नहीं तुमको, हाँ बेटा, तुमने मेरी बेटी की इज़त, जान, इतना ही नहीं, तुमने इस घर की मान मर्यादा को भी बचाया है, तुम तुमसे तो पूछना ही भूल गया, तुमारा गाउं कौन सा है, भटकने वालों का कोई गाउं होता है, क्या, मतलब, तुमारी माँ, तुमारे बाह, वो सब मत पूछिये, देखो बेटा, तुम एक अच्छे इंसान हो, इसलिए तुमारी बेटी को यहां तक छोड़ने आए, तुमें कोई इतराज ना हो, तो एक बात तुमसे कहना चाहता हूं, तुम इस घर के बेटे बनके यही रह जाओ, सच में बेटा, तुमें कहीं जाने की जुरूरत नहीं, तुम यही रह जाओ, नहीं मुझे जाना है, यहीं कह रहा है, पता नहीं क्यों मुझे ठीक नहीं ल झाल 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 जब से ही मिले निगाहियो मेरे सनम तेरे खाबों में देखो मैं तो खो गई जब से तुझे को देखा तुझे को चाहने लगा ओ मेरे यारा तुझे को चाहने लगा उड़ने लगा मेरे मन का ये पंची देखी जो तेरे वफा छोड़ूंगा न साथ तेरा ओ मेरे सनम मेरे दिल की तुझे को तुझे है सदा कि जड़ जामसा भूयाय दिल का ये जड़ को चलने लगला बनों का चाहनों जामसा मेरे रिखी को तुझे को तुझे रिखे लड़ वन तुझे भार ये खो घुझे तेरा मेरा साथ हो प्यार भरी बात हो कैसे तुझे से मैं कहूँ बन गए तु मेरी जिन्दगी हाँ मैं भी तेरे साथ हूँ सुनने मेरे साथिया कैसे तुझे से मैं कहूँ तुझे में देखती हूँ मैं खुदा तुझे जब समयन देखा तुझे मैं खोया रहे मेरी धड़कनों में ओ सनम तु ही तो सबाया है जब से तुझे को देखा तुझे को चाहने लगा ओ मेरे यारा तुझे को चाहने लगा जब से है मिले लिगा है ओ मेरे सनम तेरी खाबों में देखो मैं तुखो गए आराग रंग से सजी मेरी दिल रुबा कैसे तुझे से मैं कहूं तु मेरी आरजू मेरी वफा तुझे से ही लगाई है ब्रेत मेरे साजना जोड़ते तुझे नजर सुनके आजा तु मेरी सदा तेरे पास आके धड़कनों को चैन मेरे आयरे मैं भी तेरे रंग में रंग गई सुनने मेरे साथिया जब से तुझे को देखा तुझे को चाहने लगा ओ मेरे आरा तुझे को चाहने लगा जब से ही मिले निगाहे ओ मेरे सनम तेरे खाबों में देखो मैं खो गई तुझा जाओ तुझा जाओ मुझे नो तुमसे कुछ बात करनी है बात कर दो रहे हैं साइकल रोको देर हो जाएगी प्लीज आज तुमसे कुछ कहना है मैं क्या कहरी हूँ तुमको सुन रहे हूँ राजा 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 अभाजा अभाज अभाज सम्लु कमली वहाँ परे तुमटो ठीक तो होना तुम प्रे में काटा चुबाएगे तुमारे लुक मैं निकालता हूँ तुम्हार कांटा निकाल दी है मैंने अब जाला दर्द नहीं योगा ठोटो अब यहाँ ठूग दूग ठीक है बच्पन में जब मैं गिरता था तो मेरी माँ ऐसा ही करती थी तुम्हारी माँ शिंदा है ठोटो घर चलते हम लोग अब कर दो तुम्हारी यह लो पहनो यह बैक तुह रहा है अब मैुछे तुम से कुछ बात करने है अब मेरा मूट साहे नहीं है गर चलो महीं बात करते हैं चलो बैठो लोग मुझे अबी बात करनी है कि देखो गर के पास इतने बीड क्यों लगी है हाँ किसी की कार भी आखर खड़ी है राजा कहीं तादी को तो कुछ तादी को तो कुछ तादी कहा रह गई थी जल्दी नहीं आ सकती है क्या खड़ी बाते गर रही हो जा के तैयारी गरो भाई सब यह है मेरी बेटी कमली अभी आजाएगी तैयारो के पांच मिनिट लगेंगे तैयारो के आजाएगी कोई बात नहीं जब लड़की देखने आते हैं तब लड़की बाहर से आए तो शुब मानते हैं क्या है मा एई वो लग तुझे देखने आये हैं मुझे क्यो देखने आये हैं बख्वास मत कर अच्छे लोग है उपर से पैसे वाले देख कर हां कर ले तैयार हो जा जल्दे आजारी नहीं करनी मुझे भी पढ़ना है शादी से पहले सब लड़किया ऐसे ही कहती हैं शाद अबी ए बढ़ाई में उशयार है लगती भी अकलमंद है अवेशा क्लास में फरस्ट आथी है तुम्हें और आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है बढ़ाई साप आपकी बढ़ाई में रूप में खराए आकर हसते खेरते खुशी से रहे हमारे यही बहुत है आपकी बेटी से भी पूछ लीजिए वो क्या है ना आज के जमाने की बच्ची है ना अरे संदी जी आपको बिलकुल भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है मेरे बच्चे मेरी बात कभी नहीं टालते आप जैसे गर करिष्टा मिला हमारे यही बहुत है राजा तुम इतने उदास क्यों हो मुझे सब पसंद नहीं है लड़का बहुत अच्छा है घरवालों को भी पसंद है तू भी हां कर दे मैं हां नहीं करूंगी मतलब एक को दिल में बसा कर दूसरे से शादी कर के घुट गुट के नहीं ची सकती राजा दुख जेल कर जीने की मत नहीं है अगर जबरदस्ती करेंगे तुमें मर जाओंगी लेकिन में शादी नहीं करूंगी यह कमली तू कैसी बाते कर रही है जए चोड़ दे तेरी दि किसमत खुल गई है क्या वोलती है मैंने तू सोचा दू अगर में अंदकार होगा लेकिन उसके आने से घर रोशन होगा दिये के नीचे ही हमेशा अंधेरा रहता है कैसी बाते करें माजी है कमली और राजा को साथ में देखकर लोग क्या क्या बाते करें यह तुझे क्या प कि लोग कुछ ही बोलते रहते हैं, हमै उसे क्या करना है राजा कैसा इंसान है यह में जान गया हूँ।छ तुम्हारे घर म seulमे मुझे बहुत इज़त मिले चाहन को खाना मिला है और ऐसे इंसान के साथ में थेवफा नहीं कर सकता। राजा तुम्हारे दिल में भी यह तुम्हारी आपको दोखा मत तो प्लीस तुम्हारी आँखों से निकलने वाला सु कहरा है कि सच्छाई क्या है मुझे सिंदगी दो तुमसे दूर रहे कर मैं नहीं जी सकती राजा तुम मेरी जाहन मांगोगी मैं दे दूंगी मुझे छोड़ दो कमली घरवाले दो गलत समझेंगे अरे तुमस्ती क्यों नहीं चोड़ो पापी नमख राम के अलाद ए तू चुपकर को तुम्हाने तुजे करने वखा दी तुम्हादी ञहाती हूं मुझती तुम्हाला कर दी Cindy क्या करहे चोड़ी चुड़ी पीचम करे तो पीच में मसि प्रेंडिन ऑगन तो चाल नहीं içआंएं ढ़र्चलिअ अज्ट है कोई जागा निया, निकल, निकल, चल, अजिए अज़, पापा, मेरी माँ सरी तरही थोखने, ना चाब का बता, ना शोब मत करें, ना तेरे अपरी माँ पर आखार हो जाए तरही जीए, जाल निकल, छाल, यह जोखने बहुत तरही है, जीए, जाल, जाल, लिए, तो बारा यहां दिखना नहीं हिज़त से चला जा एक शक भी और निकाला तो मुझे से बुरा कोई नहीं होगा चला दरजा मैं कोई अफ्तार यहां देवता नहीं हूँ जो गल्ती को माफ कर दू तेरे चैसे नमा खराम को तो गाओं के बाहर ले जाके खाड़ी में दखेल के मार देना चाहिए अगर तु सचे माबाब की आौलाद है तो सुबह होते ही तेरी मौत की ख़बर मिलनी चाहिए मुझे समझा निकल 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 यहां से वाने वेरी बास्वरिये तोड़ के नजा तमोख मोड़ के नजा जीन पाऊंगा तेर हम मैं कभी रिष्टा अपना नाजुक था पल में तोटे कर चक नचूर हुआ हुआ पल में ये सभी हस भी न पाऊंग मैं रो भी न पाऊंग मैं याद आते हैं बीते दिन तोड़ के नजा तमोख मोड़ के नजा जीन पाऊंगा तेर हम मैं कभी लोट के नाएंगे गुजुर दिन मेरे कैसे भूल पाऊंगा दिन वो अपने बाल पान के घर से जब निकाला था साथ जिसका था मिला उसने ही ठुक राया है कौन है मेरा जहान में तरसा हो प्यार के लिए एक पल खुशी मिले तरसा हो प्यार के लिए एक पल खुशी मिले जहर खा कर बरना जहां तो नहीं बरा पत्थर बांद कर बानी में कूदा फिर भी बच गया तो जिन्दा बचाओ मैं पल-पल मरने के लिए जो नमक हरामी करते हैं उन्हें जीने का कोई हक नहीं अगर तू सच्चे माबाब की आुलाद है तो सुबह होते ही तेरी मौत की खबर मिलनी चाहिए मुझे समझा समझा अगर मिलनी चाहिए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु पार्ण के अ जो पुर्ण कर दो आया हिर्ण आरे रूखो चोड़ दो मुझे चोड़ दो मुझे मर रहा है मेरी बात तो सुनो छोड़ दो अभी तुमने मेरी इज़त और जान बचाई और अब खुद जान देने जा रहे हो मैं जिनकी से तंगाच को नहीं जी न मुझे छोड़ दो मौत के अलावा मेरे बात कोई और दूसरा रास्ता नहीं है जिन्दगी के हमेशा दो रास्ते होते हैं एक टेड़ा मेरा रास्ता दूसरा सीधा साधा तुम यहां मुश्किल से चड़कर इस चटान पर आए हो और मैं सीधे रास्ते से चड़कर आई हूँ जिससे हर कोई आता है बस हमें इतना ही फर्क है तुमारी ये बड़ी-बड़ी बाते मेरी समझ में नहीं आती छोड़ दो मुझे मुझे मरना है उधर देखो कितने लोग खड़े हैं वहां जानते हो वो लोग इस तरफ क्यों देख रहे हैं वो नहीं जानते कि तुम यहां मरने आये हो लेकिन जो करिश्मा तुमने कर दिखाया है उसके लिए लोग तालिया बजा रहे है मौत से पहले मरना कोई बहादुरी नहीं है मेरे बारे में तुम क्या जानती हो क्या तुम मुझ बड़ तरस खा रही हो मैं कौन हूं क्या यह जानकर तुमने मेरी जान बचाई थी मेरा दिल और दिमा कावु में नहीं है मुझे मेरे हाल बड़ चोड़ तो मुझे मरना है बस सुनो यहां से गूदने के बाद तुम मरोगे इसकी क्या गैरेंटी है किरने के बाद अगर तुम्हारे हाथ पैर तूट गए तो कोई काम नहीं कर पाओगे चलो अब यहां से यह क्या है क्यों यह खाना क्यों नहीं खारी है उपवास रखाय कहा इस ने चोड़ो जाने दो देखता हूं कितने दिनों तक रखती है कि अगर खाना पीना चोड़ देगी तो इसको लेके हमें हॉस्पितल जाना पड़ जाएगा ठीक एलाओ खिलाता हूं कमली किसके ओपर तू इतना गुस्सा दिखा रही है बेटा आओ खाना खालो मुझे नहीं चाहिए मैं कितनी बार बोलू गुस्सा तेरा गुस्सा मुझे नहीं पता है क्या तू चाहती है मैं तुझे अपने हाथों से खिलाओं इसलिए रूट के बैठी है ये ले अगर सच्चा प्यार होता तो मुझे पर इतना जुल्म नहीं करते सब दिखावा है आपने दौलत की लालच में बड़ी घर में मेरा रिष्टा किया ताकि उसी दौलत से आप लोग भी ऐशो आराम से जी सकें क्यों है न पापा कमली मुझे तू इतना भी नीचे मत गिरा तेरा तो दिमाग खराब हो गया मेरा और इम्तिहान मत ले जब जब तूने जो जो चाहत तुझे वो सब नहीं दिलवाया क्या वो मेरा प्यार नहीं था क्या हाँ दिलाया है तुझे ये पसंदे वो पसंदे ऐसा पूछ पूछ क जीना होगा ? हुँँँँगए हो बेटा वह गुड्ड़ागुड़ी खेल था बच्चों के लिए तो वह खेल है इसलिए तो मैं पूछता था लेकिन यह गुड़्ागुड़ी का खेल नहीं जिंदगी जिंदगी जिन्दगी क्या है तुम्हें इस उम्र में समझ में नहीं आएगा पेटी तेरी मां से जब मैंने शादी की थी तब वो मुझे पसंद नहीं थी और अब देखो एक दूसरे को समझ के जिन्दगी नहीं गुजार रहे हैं क्या वो दौर था कौन सा दौर वो दौर ये दौर सब एक समान है इतने बड़े घर का रिष्टा ढूंड कर मैं अपनी बच्ची की शादी इसलिए करवा रहा हूं की वो जिवन भर सुक से रह सके उनकी दौर पर मैं जिन्दगी बर रैश करूँगा ये सोच के नहीं समझी जब मेरी जदाओ पर लगी थी तो वो आपके पैसे वाले बचाने नहीं आये थे उस राज़ा नहीं बचाये थे उसका नाम मतले मेरे साबने खुन खौल रहा है मेरा नीच के ओलाद है वो वो नीच के ओलाद होती तो कभी पह ने सतके कुछ भी कर सकता था ना बापा तुम मुझे गलत इंसान के साथ बाढद रहे हो मैं फैसला प्र चुक्यों मैं चीओंगी उसके साथ और मरूंगी भी उसके साथ ही जा मर जा इसी वक्त जा के मर जा दो मुठी मिट्टी और दो बून पानी तेरी समाधी पर डाल के आ जाओंगा मैं अपनी पे आया तो मुझसर बुरा कोई नहीं ये बात याद रखना तुम अरे प्यार जिन्दगी को कभी चैंस से जीने नहीं देता जीने के लिए पैसा चाहिए कहोट से सोच के देख दीदी छोटी मुझे राजा चाहिए चेर्स यारो ये पार्टी तो कुछ भी नहीं है एक बार मेरी शादी हो जाने तो ऐसी पार्टी जोंगा तुमने जिन्दगी में ऐसी पार्टी नहीं देखी होगी समझे ना क्यूं देवलोग ले जाएगा क्या ये तो हत्यली पे इस्वर्ग दिखा रहा है तु चुपच जरूर लेकिन मेरी शादी हो जाने के बाद मेरे पैसे पे एश करके मेरी होने वाली बीबी को चखेगा है चोड़ चोड़ उसे उसकी बात में सच्चा ही है जो वक्त के सब्सक्राइब नहीं है जो वक्त साथ रंग बदलता है ना तो हम उसके दोस्त है और ना वो हमारा मैं देख रहा हूं तेरा खेल दिखाने के लिए तेरी शादी तो फिक्स हो गई है लेकिन एक को गले बांद के क्या करेगा चांस ही नहीं है मिल बाट के एंजॉय करेंगे न दोस्त तो मैटर फिनिश ये त से नजारा कितना खुबसूरत लग रहा है आपने सही का कल जब मैंने उपर से देखा तो ये दुनिया ऐसी लग रही थी पर आज पूरी दुनिया शीष महल लग रही है नया सपना नई जिन्दगी ये हमारे लिए नई खुशिया लेकर आती है पुरानी सारी बाते भूल फिर देखो तुम्हे सब अच्छा लगेगा अब तुम्हे पूरी जिन्दगी यही रहना है यहां रहकर तुम्हे दिन रात महनत करनी है वो पहाड देख रहे हो उसे देखते रहोगे तो तुम्हे लगेगा के दुर्ग किले को चड़ने का साहस करूं उसनल दीन, इनवेजंश आल थी बेस्ट हो तुम्हे अ क्षैना व यही दो डिए देख फिरेंक प्रेक्षेओं, मुझलैप्षें, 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 मुझलैप्षें अरे ये क्या कर रहे हो छोड़ो इसे चलो जल्दी करो दियान से दियान से अब ये कर सकते हो तुम कर सकते हो राजा सालडरो राजायां, सब्सक्राइब ये व्याइक, संबलले ये और हाएजा, कोशिष करो ध्यान से चड़ो हाँ, वे바री गुड रğजा वेरी गूड कम नौनbol, कखर अ पला हो क्या हो राजा, ध्यान से अ हां येश, बिलकों सही, यहा, राजा, फकड़ो, यहा, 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 कर दिखाया, यहा, यहा, कर दिखाया, मैं पहली जंग जीत गया, मैडम, अभी इतना खुश्मत हो, यह तो सिर्फ शुरुआत है, आप साथे तो कोई डर नहीं है, अच्छा, तो अब वहाँ से नीचे कैसे आओगे, जैसे चड़ाओ, वैसे नीचे उतरूंगा, ओके, यहा, से नहीं उस तरफ से आओ, इंट्रिव्यू लेना है, ए, बचकर, प्यार अज का ट्विस्ट कोथि राज, अंदर राज, आज का स्पेशल एपिसोड, अब तुम बोलो, राजा, मैं क्या बोलू मेडम, अपनी जिंदगी के बारे में, इसके ले पर तुम कैसे चड़ जाते है, उस बारे में पता, इदी, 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 रेखो टीवी पर र तभी एक दीवी ने आकर मेरी जान बचाई और जिंदगी जीने की सही रा दिखाई, छोटी, मुझे राजा से मिलना, तो कुछ ना कुछ करना, प्लीज, मैं क्या करूं दीदी, मम्मी पापा हमेशा घर में ही रहते हैं, आज कैसे बहुर लाँ, मैं आराम से चड़ सकता आज अपनी महनस से जूतिरा से मंकी वेन बन गया हूँ, इन लोगों को भी याना था, तो कुछ ना कुछ करना, हाई यह यह दमाजी, बैठी है, अन्यी बाबुजी मुझे देर हुरी है, अरे बैठी है, अरे चाय तो लेकर हो ज़रा, तो यहाँ बैठे टीवी देख यह बाहर दामाँ जी बैठें, जाकर बात कर उन से, उसे देख ते ही मेरे बदन में कीडे रहें लग जाते, है, कैसे बाते करती है, अपने होने वाले पती के बारे में उठबढग ब ex-धि रहती है, औरे तुमारे पापा गे बारे में क्या पूछ बाबच अरे तुमारे जो जो अच्छा बेटी दामा जी तुझे लेकर बाहर जाना चाहते हैं मुझे कही नहीं जाना बेकार की बाते मत कर उससे अच्छा में जहर देदे हम दुनिया से चले जाते हैं उसे और कोई काम नहीं है कहीं से भटकते भटकते अपना मन्हूज सूरत लेकर यहां तक पहु तुम बाहर गई तो वहां से बाग कर राजा से मिल सकती हूँ सही का बहन से बाते बात में कर लेना तैयार हो ले इसकी क्या ज़रोरत थी यह सब देख आमें प्यार के बंदन में बांध रहे हो बेटी देखो यह क्या लाएं है इससे कैसे इस्तमाल करना है मुझे क्या पाता चलते हैं शाम को जल्दी आजाना बेटा जी अच्छा क्या हुआ तब यह तो ठीक है ना कुछ तो बोलो तुमारी बाते चुम्बन जेसी प्यारी है प्लीज बिहेव योरसेल्फ गारी रोको मुझे पीछे बैठना है सॉरी मैने चुम्मा तो नहीं मांगा दो ठंड़े पाइनबल जूस दो थांक यू वेल्कम हुआ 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 हिब चौछ दिखाया मैने दोस्तों घड दिखाया राचा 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 मुझे माफ कर दो मुझे यह क्या कर रहे हूं कमली मैंने तुम्हें टीवी पर कहते में सुना कि मेरी घरवालों ने तुम्हारी बहुत पेज़ती की तब मैं तुम्हें बचा नहीं पाई दी मुझे माफ कर दो ध्रमा हर औरत को एक अच्छिमा बनाकर इस संसारें भेजते हैं वहीं मुझ जैसे पापी को भी संसारें पैदा करते हैं जिसे मौत ने भी गले लगाने से मना कर दिया मुझे लगा था तुमसे कभी नहीं मिल पाऊंगी पर इन पहाड़ों ने मिला दिया मैं तुम्हारे बेना नहीं जैसकती मुझे तुम चाहिए राजा तुम्हारी शादी तैह हो चुकी है तुम ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए जाओ यहांसे मैं जीओंगी तुम्हारे साथ और मरूँगी भी तुम्हारे साथ जिद मत करो कमली जाओ यहांसे तुम क्यों जिद कर रहे थे मैं तुमें नहीं मिली, इसलिए न, बोलते क्यों ने? सच बताओ, तुम मुसे प्यार नहीं करते हो, क्या? इस दुर्ग से में बहुत प्यार करता हूँ, ये मेरा अपना है क्या? हम चांद और सूरज को पसंद करते हैं, क्या हूँ हमें कभी मिलेगा? तुम समझ क्यों नहीं रही हो, तुम जाओ कमली, तुम यहार आओगी, तुम यहार आओगी, तुम मुझे परिशानी होगी, जाओगी, लेकिन जिन्दा नहीं जाओगी, एक लाश बनकर, जिसको मैं चाती नहीं, उसके साथ हर दिन खुट-खुट के बहरे से अच्छा, हाँ, हाँ, सिदा पर, हाँ, उपर, संभाल के, आराम से आ, आरह मज़ उदा, हाँ, ऐसे, उपर के दरफ, जाओगी, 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 जाओगी पिर निया सकता, सब बहुरे, लुकिए अदर को निया सकता, सा भारी लुकिए कमली, कमली, कहां गई वो जिद्धी बेशरम लड़की, बेचारे दामाद जी इतनी दूर से गाड़ी लेकर आए उसे गुमाने लेकर गए और वो गाड़ी से उतर के फरार हो गई सब अमारी किसमत है, हमारी बेशरती करने के लिए ही वो लड़की पैदा हुई है, घवराट के मारे दामाद जी ने मुझे फोन किया, कि कहां है वो हेलो, चोटी, दीदी, चोटी, दीदी क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो दीदी, क्या हुआ मेराजा को मिलने वहा गई थी, अचानक उसका पैर भिसल गया और वो चटान से घिर गया, उसके सर और पैर में बहुत जोट आई है, अभी वो दुर के हॉस्पिटल में है, चोटी, चोटी, जा जा के उस बेशरम को लेया, कहां से लेकर आँ जी, तेरे बाप के घर से, खा जी पक्वास अपले पासर, जी पक्वास अपले पासर! दीदी, दीदी, राजा भेया, चटान से गिर गया, ये दीदी उन्हें होस्पिटल लेके आई है, ये सब कैसे हुआ, थेंक यू, राजा नाम का पेशेंट इस वद कहा है, उपर एमर्जेंसी वार्ड में है, आप बैठ जाएए, ओमाइगाड, राजा के साथ कौन है, उन्हें मेल वार्ड में शिफ्ट कर दिया, थेंक्यू, डॉक्टर, देखे, राजा बहुत किस्मत वाला है, कोई और होता, तो मुश्किल होती, इतने उपर से गिंडे के बाद भी, सीरियस इंजिरी नहीं होई है, माइनर फैक्चर है, मैंने प्लास्टर कर दिया है, बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, बहुत सक जान है, पर हाँ, इनका अच्छी जिद्यान अखना, सिस्टर, चलो, देखो, पेशेंट को डिस्टब मत करो, सब आहर जाओ, मुझे कुछ भी नहीं हुआ, तुम लोग जाओ, राजा, अब कैसा लग रहा है, अगर तुम अभी काओ तो मैं किले पे चड़ कर दिखा सकता हूँ, ठीक है, ठी कमली है, यही तुम्हें हॉस्पिटल लेकर आई है, थैंक्स, राजा को रॉक क्लाइंबिंग के लिए मैंने ही फोर्स किया था, उसी की वज़े से यह सब हुआ, यह सब मेरी वज़े से हुआ, तान से उतर रहा था, छोटी सी भूल हो गई, फिसल कर नीचे किर बड़ा, ब आई हाई हुआ चलो खड़ चले, अटा पापा, भाग राजा, इसका यह लोग ड्यान रख लेंगे, चलो अइप, यह चलो बापा मुझे छोड झोड़ो, मैं राजा को इस हाल में छोड़कर आपके साथ नहीं आ सकती, चुप चाप, मेरे साथ खड़ वर नथ तुझे और उसे यही मार डालूगा चाहे हुझे जेल हो जाल मेरे साथ देखो जबसे तुम बंदर बन कर पाहड पर जड़ने लगे हो कितने लोग तुमें देखने आने लगे हैं और लड़की तो देखो अपने पिता के साथ भी नहीं जा रही थी हेलो क्यों बई लवेट फर्स्ट साइट हो गया क्या हां ए में तु मजाब कर रही थी अब जरा हस्पी 2 क्या है मज़ क्या बेत रही है तुम क्या जानों ऐसा क्या सोच्रेय हो तुम रोख क्यू रही हो, फिकर मत करो मैं हूँ ना तुम्हारे साथ और हमेशा रहूंगी तुझे पचपच से लेकर बड़ी होने तक इस कलेजे से लगा कर पाला है तुझे आज तू अपनी ही अपनी ही जित परणी है तुझे तुझे हमारा दर्द नहीं दिखाई देता एक बिकारी को अपने दिल में बिठा कर उसे ही अपना सब कुछ मान चुकी हो मैलों की घीकी रोटी से तो गरीबों के आसों की रोटी अच्छे होती है गरीबों के घर में प्यार होता है लेकिन अमीरों के वहां सिफ नफरत होती जो अपनी खुशी के लिए कुछ भी कर सकते हैं पापा उनको कुछ कहने से पहले जरा सोच ले तेरी नजर में वो गलत हो सकते हैं घर आकर रिष्टा मांगने वालों के यहां जाके ना कैसे कहूं इससे अच्छा तो मैं मर जाओं कैसी बाते कर रहे हैं आप आप जाएए मैं समझाती हूं से आप जाएए कमली बेटी ऐसा क्यों कर रही है तू हर माबाप यही चाते कि उसकी बेटी की शादी अच्छे घर में हो तो वक्त की रोटी वो खुशी से खाए तो माबाप को हर क्या चाहिए अपने बाप को गलत मत समझ बेटी तू अगर अपने जित पे आड़ी रहेगी तो तेरा बाप जिन्दा नहीं रहे पहाएगा माँ सच बता मुझे जंद देने वाला बाप यही है क्या कमली जाओ माँ जाके जहर ले आओ मैं और जीना नहीं चाहती जीने के इच्छा होती इंसान तभी कुछ करने की सोचता है तुम एसी बात क्यों कर रहे हो उस सूरज को देखो आज डूब रहा है कल वो फिर से उदय होगा तुम्हारी जिन्दगी भी ऐसी है तुम जरूर जीतोगे मुझे तुम पर पूरा भरोसा है तुम जरूर कर दिखाऊगे धीरे से हां अरे छोड़ो मुझे मैं अपने बल पर ही चलूँगा एक पैर से के लिए पे चड़ कर दिखाऊँगा तुम्हें चाहे हड़ी टूट जाए एक पैर से पहले हास्पिटल से दिसचार्ज तो हो जाओ फिर एक कैर से के लिए पे चड़ कर दिखाऊँ हाँ, हाँ, मैंने कब कहा के नहीं चड़ सकते, चड़ोगे बतकिसमती पीछह ही नहीं छोड़ रही है, गिरने के बाद भी जिन्दा हूं मैं कुछ साबित करने के लिए नामुम्किन को मुम्किन करने की कोशिश में आज कई लोग गलत कदम उठाकर जेल में सजा काट रहे हैं तब भी वो हिम्मत रही हारते सुन रहे हो ना तू धरती पर बोज बन कर दूसरों के सारे जिंद की बिताना भी कोई जिंद की है क्या मतलब कोई कामेब नहीं हो पाया तो मर जाओ मेरा वो मतलब नहीं था फिर क्या मतलब था हमेशा बहती हुई नदी की तरह रहा करो ठैरा हुआ पानी गंदा हो जाता है लेकिन बहता हुआ पानी हमेशा साफ रहता है हमेशा फ्रेश रहता है दिल भी बिल्कुल वैसा ही है ना मु औरो को तकलीफ देना ही मेरी जिन्दगी बन गई और तुम मेरी सिवा में दिन रात एक कर रही हूं मुझे लगता मैं भी तुम्हे तकलीफ दे रहा हूं अरे बहुत गलत सोच है है बंदर इधर देखो देखा तुमने इस इंसान के दोनों पैर नहीं है फिर भी इसने अपनी लाइफ को कैसे चैलेंजिंग बनाया है तुम भी ऐसे ही बनो मैं यही चाहती हूं कभी-कभी मुझे भी बिल्कुल ऐसा लगता है लगना काफी नहीं है उसे तुमें चैलेंज समझहा होगा और उस चैलेंज को तुमें चीतना ही होगा मुझे डर लग रहे हुआ? पुछ नहीं होगा चड़ो तुम आराम से, कर लोगे तुम यह में अपकड़ू हरे था। सापटें। हां पावियुकु शूकुआ। पावियुकु शूकु खूरियु राजा चंड़ते हरा। क्यां किभ गृष्टन tanatok बारे पार राजा। कैर्फुल, कैर्फुल वेरी गुड, वेरी गुड बहुत अच्छे राजा वेरी गुड अब नीचे हो, नीचे हो घ्यान से संभल कर राजा येस, वेरी गुड वेरी गुड राजा संभल कर राजा वेरी गुड सुपर राजा छी को ला तुम राजा येस मेरा पैर फिसला तुम मैंने सोचा कि अम मुझे कुछ नहीं होगा तुमने मुझे फिर से बंदर बना दिया ये सब तुम्हारी कोशिश का फल है राजा लाइफ में तुमने किसी से प्यार किया है क्या हाँ अच्छा कौन है वो मेरे पिता से मेरे मां से ये चटान ये खंबा ये पत्थर ये पहाड ये महल इन सबसे मैंने प्यार किया है सबसे सबसे प्यार किया है मैंने अरे मेरे कहने का मतलब है कोई लड़की आई है के लाइफ में तुम्हारी मेरी सुरत देखकर कोई लड़की नहीं आती जो भी देखती है वो धुतूरा समझ कर छिडा कर चली जाती है इसका मतलब तुम्हारे दिल में कोई नहीं है जो आखों के सामने आते हो दिल में नहीं बसते हो और जो दिल में बसते हो आखों के सामने नहीं आते अरे वाथ तुम तो शायर बन गए हो बंदर अच्छा तो मैं कहां हूँ अरे राजा कहां जा रहे हो अरे, मैं कुछ पूछ रही हूँ, बताओ तो सही अरे, कहां चड़ रहे हो, अभी नीचे आओ अरे, राजा, सुनो तो, नीचे आओ अरे, नीचे आजाओ अरे, मिनी बात का जवाँ बहां से दोगे क्या राजा, बताओ अप्रीज, अरे, आजाओ नीचे सुनो, सुनो, सुनो ये, आजाओ अरमार मनो, तास नाचे रहे हूँ, आजाओ अरे, आजाओ मेरे पास आप प्यार की है मस्तियां मस्तियों में डूप जा दिल मिला मेरी जया पास आप तू है महादूर सबसे यह जूब दियां में करना है ना मैं तुझे तूने बताया तूने सिखाया काबिल बनाया यारा मुझे आजो भी होगा पाना है अब मन्जिल तुझे जाओं जहां साथ यू ही रहना मेरे आरे जूम जूम तेरे संग नाचेंगे हम परने संग तेरे मेरे बिडोले का डम ए सुन यारा सपने बन यारा लगने लगा है तू मुझे प्यारा तेरे ले में तू आई हुरे सपने जुगर में सजाई हुरे ओ मन्जिल को पाने की चाहत जगी ओ यारा जब से मुझे तू मिली है आरे जू चाहतों में पलू तू मेरी रानी में राजा बनू सुनो सुनो जाने जा मैं हूँ तेरा दिवाना तू है मेरा मैं हूँ तेरी सब से कहो सुनो सुनो साथिया आजा मेरे पास या प्यार किया मस्तिया मस्तियों में डूब जा दिल मिला मेरी जा ा ा ा ा ा ा ά ा ा एlington तेर जैसे दनिया मेरे कौन है भला, आजा मेरे संग तुभी सपने सजा, बत्रेरे रहों का दुशुर वीर है, चला मेरे दिल में तेरा तेर है तंका बजे है मेरे नाम का, मैं तो मुशाफिर हूँ तेरे प्यार का, लहरा दो पर चम की जीत गए हम, इस धरती पे ना किसी से है कम ये समाह जीत का, जिन्दगी का ले मजा, फिर न मिले फिर न मिले मौका ये कभी एई सुनो सुनो साथिया, आजा मेरे पास आ, प्यार की है मस्तिया, मस्तियों में डूब जा, दिल मिला, चाने जा, आ आ आ आ आ तुन है महादूर सबसे या जूबा दुनिया में करना है ना मैं तुझे तुने बताया तुने सिखाया काबिल बनाया यारा मुझे आ जो भी होगा पाना है अब मन्जिल तुझे जाओ जहां साथ यूँ ही रहना मेरे आरे जूम जूम तेरे संग नाचेंगे हम संग तेरे मेरे विडो लेका दम कमली तु मुझसे तना डरती क्यों है डर नहीं दफरत मैं तेरा होने वाला पती हूं जल्दी पती बन जाओंगा यह समझ ले यह ब्रहम है तुम्हारा यहां से जाते हो या नहीं तुम गुस्से में और भी प्यारी लगती हूं मेरा कहा मान लोगी तो चला जाओंगा सब शादी के बाद सुहागरात मनाते हैं हम सुहागरात पहले मनाएंगे तेरे जिस्म की खुशफू मुझे पागल बना रही है मेरा जिस्म और ये दिल राजा की अमानत है सबने मत देख मैं सब जानता हूं तू किस तरह की लड़की है शादी हो जाने दे तब तुझे बताऊंगा क्या करेगा तू तू कुछ नहीं कर सकता तूने मेरे साथ कुछ कर भी लिया तू मेरी लाश के साथ होगा तुझे चितना घमंड है सब उतार दूँगा सबने देखना भूल जा ऐसा हाल करूँ कि किसी लड़की को नजर उठाके नहीं देख भाएगा चल जा यहां से जा जाता है या नहीं जीजू दीदी क्या हुआ बच क्या मेरे हाथ से यह सब क्या है दीदी बताओ मुझे सुहागरात मनाने आया था कमीना कहीं का थू हमारे घरवाले उस नीच को बहुत शरीफ समझते छोटी यहां पर राजा होता तो उसकी लाश किरा देता तो हॉस्पिटल गई थी क्या राजा से मिली थी क्या वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गये है दीदी इसलिए मैं उनसे नहीं मिल पाई जोटी दीदी मुझे राजा चाहिए चलो चलो पहले हैं पकड़ना फिर वहां पर पकड़ना और फिर वहां से वहां और उसके बाद तुम चड़ना देख लो इसे पकड़ पकड़ आइसा उधर हां हां ग्रिप सही से रगो सही ते पोलो कोई बात नहीं ठेक है ठेक हो अब मैं चड़के बात आता हूं ये इसको पकड़ा और ये ऐसे हां यहां पकड़ा ये हां ऐसे उपर हाथ रखना है और ग्रे बच्ची होनी चाहिए ऐसे पकड़ा जोर से टाइड एक दम कसकर हां कादमों का जमाक्या रखना है हां ये बेक पेच है ध्यान से देख लो पैर इस दिशाह में हाथ उपर ऐसे पकड़ना है और दूसरा हाथ ऐसे और एक कदम बढ़ा है रेसकोरी जबड़ना है जयान से वच सुछ आजी धश्या है हम ब़नी चाहत अ आप, आप, भागो उख्रस, तुम उभर से चलो, हाँ अच्छे, चलते रहो, बात बढ़िया, हाँ, शाबाज, शाबाज, उपर, ऐसे, हाँ, हाँ, मैं बीछे हूँ, डरो मात, चलो, मनोच, जरा बाइड एंगल से लेना, और इनके चठने का जरा क्लोस एंगल से लो, इधर से अच्छे से, हाँ बढ़िया, अरे उधर से, चलते रहो, चलते रहो, डरो बद, कसे बगड़ो, हाई राजा, तुम्हारा इंटर्व्यू लेना है, इस तरफ से आजाओ, आया मैं अ क्या करने हो बंदर, तुमने ही तु मंगी मैं नाम रखा है, अरे संबल कर राजा, स्लिप हो जाओगे, कुछ नहीं होगा, अरे बाप्रे, आ मैं पूरा बंदर लग रहा हूँ ना, तुमसे तो कुछ भी कहना बेकार है, अब जल्दी नीची आजाओ राजा, तुम्हें ड ये बंदर भी ना, अरे संबल कर, हे, क्या कर रहे हूँ, मनोच, तुम कैमरा तैयार कर लो, और वोईस रिकोडर को उससे कनेक्ट कर लो, ओपसिट लाइट में आजाओ, ओके, नमस्ते दर्शकों, मैं तुम्हारी चहेती भागी रथी, आज के आपके इस पसंदिदा कारे क मैं आप सबसे इनका परीचे पहले ही करवा चुकी हूँ, वो है राजा यानि के कोथी राज, इनका साहस देखो, किले से गिरकर हड़ी तूटने के बाद भी अपनी कोशिश चारी रखी इनोंने, इतना ही नहीं, ये अपने साथ चार छे लड़कों को रख कर उन्हें अप उसमें से पहली है मेरी माँ, जिसने मुझे इस दुनिया में जनम दिया, और दूसरी है, वो जिसने मुझे यहां तक पहुचाया, इस दुर के ले से मेरा नाम जोड़ा, मैं दिन रात एक करके यहां तक पहुचा हूँ, इसी देवी की बदॉलत, जो मेरे साथ यहां आप देख रहे हैं, टीवी नाइटी वर्ट, वन एंड ओल्ली इंडिया का न्यूस चैनल, राजा, प्रधान मंतरी की पंदर की विदेश यात्रा कल से शुरू हो रहे हैं, जिसमें वो तीन अलग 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 देशों की यात्रा करेंगा, अरे, क्या हुआ, जहां पर आप को लेके चलते हैं, ब्रेकिंग यूस की तरफ, जो आ रहे हैं, तुर्क सी, आप तेख रहे हैं, टीवी नाइटी वन एंडिया का न्यूस चैनल, एजी, हमारे बेटे का फोटो फ्रेम तूट गया, उस तो बर्सो पहले साथ चोड़ दिया, यही फ्रेम बस बचा था, कोई बात नहीं, चलो नाया फ्रेम बनवा लेंगे, आपके सामने है राजा, कांच के टुकडे जाडू से हटा दे, आपके माबाप और परिवार इस वट कहा है, जर आप उनके बारे कुछ बताएंगे, हमारा गाओं का पोली कुमार पाड़ा है, मेरे पिता का नाम मानी और मा क सीता राम है, मुझे सुधारने के लिए मेरे पिता मुझ पर खो पिगड़े, इसलिए मैं गुस्से से अपना घर छोड़ाया, आज मेरे माबाप का पता नहीं, वो किस हाल में होंगे, मेरे बहन का नाम बसंती है, लगता है आज गाओं में उसकी शादी हो गई होगी, मैं सुनो जी, हमारा बेटा दुनिया से नहीं गया, वो टीवी पे आ रहा है, देखो, अरे, क्या कह रही है, गलत फह्मे मत पाल अंदर जा, अरे, चल के देखो तो, माधा खराल करती है, मैं बहुत शरारत करता था, इसलिए मेरे पिता जी ने मुझे मार मार कर घट से बाहर ल अगर वो ना होते, तो शायद मैं भी यहां पर ना होता, हाँ बेटा, मैं तुझे पहचान नहीं पाया, अरे, माठी मिले, मेरा बेटा आया तो, टीवी बंध हो गया, तू बैठ जा, हमारा बेटा कहा है, यह पता चल गया ना, अब चिंता नहीं, ए जी, चलो चलते हैं न मेरी जान अटकी है, मैं तो पहले से ही जानती थी, कि मेरा राजा मिल जाएगा, उसे कुछ भी नहीं हुआ है, सिर्फ तुर्ग ही नहीं, बल्कि इस पुरी दुनिया से ही, मैं उस कमीने को मिटा डालूँगा, कौन सी कमजोर नस दबाने से, वो बंदर भागा चलाएगा, यह मुझे अच्छी तरफ पता है, यह किज ने किया, अरे मैंने, क्यों, अरे तो बस में सीट रिजर्फ करने के यही ट्रिक होती है, ना, पागल कहीं का, अरे आई, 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 माजी, यहां बैठिये, अरे हट, अरे तो हट, राजा का दिल, एक खुली किताब है, उसे कोई भी पढ़ सकता है, जैसे छोटे बच्चे होते हैं, बिल्कुल वैसे, सिर्फ उसकी बॉड़ी स्ट्रोंग है, दिल बिल्कुल बच्चों की तरह है, लगता है मखन पिगल कर घी बन गया है, राजा बहुत मासूम है, मेरी न है कि, I love him, very much, तू यहाँ पर उसे दिल में बसा कर बैठी रहे, और वहाँ वो किसी और का हो जाएगा, यह बता, राजात उसे प्यार करता है, मुझे नहीं बता, उसका मुवमेंट देख कर तो लगता है, मैंने उसे एक तिन पूछा, कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए ज आई हो तूम, पर सो जब मैंने उसका इंटर्व्यू किया, तब उसने कहा कि मेरी जिंदगी में देवी बन कर आई हो तूम, यह सब देख कर लगता है, वो भी मुझे से प्यार तो करता ही होगा, I think, I can't live without him. तूमसे दूर रहकर मैं नहीं जी सकती, राजा, यह सब देख कर लगता है, वो भी मुझे से प्यार तो करता ही होगा, I think, I can't live without him. राजा बाईया, आपको नहीं नहीं आरही है, क्या बोलो? नहीं छोटे, मेरी जिंदगी में मुझे किसी से सुकुन नहीं मिल रहा ह। तूम ऐसे क्यों बोल रहा ह। जितने लोगों ने मुझे आस तक चाहा है, उन्हें हर तरीके से दुखी मिला है, जो हमें चाहते हैं या जिने हम चाहते हैं, उन्हें मेरी वज़े से कोई तकलीफ हो यह मैंने कभी नहीं चाहा। मैंने हमेशे यही चाहाए कि हर कोई सुकुन से जी और आराम से रहे, दुखी है यह सब उल्टा हो रहा है, कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, तू क्या कहता है छोटे, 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 सो गया। मुझे हर किसी को खुश करने के लिए अपने दिल की बाद बताने ही पड़ेगी, यही सही होगा। दीदी, तुम चल्दबाजी में ऐसा कदम क्यों उठा रही हो? छोटी, घुट-घुट के जीने से बहतर है, कहीं जाकर मर जाओ। तु रो मत छोटी, मैं जिन्दा रही तो सरूर मिलूँगी, आज मैं तुझे तनहा छोड़ कर जा रही हूँ, किसी और से ना सही पर तुझे सरूर मिलूँगी, मुझे माफ कर देना, जिसे मैं नहीं चाहती, उससे मैं मंगा सुत्रन नहीं बदवाना चाहती हूँ। तुम बेफिक्र होकर जाओ दीदी, तुम्हारी खुशी में ही मेरी खुशी है। लो, ये भी रख लो, देर मत करो जाओ, जाओ दीदी, जल्दी करो। जिन्दा नहीं रही, तो मेरी लाख शर्की, मैं जा रही हूँ। झाल हो जाओ करेंगे बेफिक्साओ। स्वारा होँ। स्वारा होँ। स्वारा होँ। स्वारा होँ। कर दो मोचलो clock कर दो में हो ख generating त Signa close REM अजसे 1977 पोह खो अजसे ही, समया इसे क्दानला कर यहीं हो खानल भाल's वे और रैंजसे लुकरी में हमस्त प णिए रोग दे, रोग दे, रोग दे बस, चलो भाई उतरो यह लाश्ट वपा गित पहुझच गया वहे है 처ig जल्दी उतरो सुनो जी यहां से कैसे जाएंगे किस से पूछेंगे राजा कहां है बताओ ना ऑगवान यह लड़की जीन नहीं देगी सुना जल दी आओ कमली कही नहीं है अरे मैंने पूरे घर में देखा और यही कही होगी पहले देख लो उसे देखो कही दो,r Annok कमली, क्या होगा? कहाँ चलेगे मैंका? क्या होगा? अरे भगवान, कमली दिखाईने देरिया साथ भाग गई है क्या? कमली गर पे नहीं है? नहीं है ए भगवान, आखेर उस लड़की ने अपनी चाल दिखाई दी अब मैं क्या करूँ? इय मैंका, इय मैंका! इधर आजल्दी! इय इधर आजल्दी कहा है कमली? मुझे क्या पता मैं दो भी भी सोकर उठी हूँ इन दोनों महनों की बात पे विश्वास मत कर मतना दादी मैं तो सो रही ती नाध बर तो तुम जा कर तुम आर तो दोनों के जिंदगी को हाग लगे, पेदा ही के हुई है आमको तो पता एके नाग पकुछ तो पता चलिये ना चलते पुली स्टेशन यहे वद्मान मैं क्या करूआ ओ मैं क्या करूँ भगवाद, इस उम्र में फुली स्टेशन, क्या बोलूँ गावालो को, कुछ नहीं पता, क्या करूँ मैं, कहां जाओ, हो सकता है, हाँ, अगर वो तोनों मुझे वहां मिल गए, तो काट डालूँगा उन दोनों को चाहे मुझे जेल हो जाए, हाँ, खाओ, खाओ, इसे अकेले भेज़ेता हूँ और मैं यह रुक जाता हूँ, यह ले बसका ख़चा, रख ले, द्यान रखना, मैं हाँ जोड़ती, मुझे छोड़ दो, मुझे कुछ मत करना प्लीज, मुझे क्यों करना हूँ, छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, तुम, आम मैं, उस दिन तो बहुत अकड रही थे, आसिया उठा लिया था, मुझे पर, है, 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 मैंने तुझे का था मैं सुआगरात मनाऊँगा, यह देना तुझे, वो आज सरूर होकर रहेगा, तु है तेरे जन को, तु एक मर्द है क्या, मैं वही प्रूफ करने के लिए, तुझे यह उठा कर लाया हूँ, मेरे जीते जी यह ना मुम्किन ह है, अब तु देखता जा, तेरी मर्दानकी का क्या हाल होता है, कोथ ही राजा करेगा, अगर तेरे उस पागल प्रेमी के सामने, मैंने सेच सजा कर, तेरे साथ रासलीला नहीं रचाई मेरी जान तुम्हे, कामेश्वर होने का, क्या फाइदा, बताओ ना, तुझ में कितनी हिंमत है, देखता हूं, कहां चला गया, हेलो, कोथी राजा बोल रहे हो, जिया भई, राजा, मुझा प्रिया, जिया भई, पूझा प्रिया बोल्या जिया भई, राजा, मुझा जिया गया, कोती राजा जी खंडर में दो प्रेमियों ने सुसाइड कर लिया है तुम आपकर उनकी लाश ले जाओगे क्या ऐसे दो प्रेमियों के बीच में क्या हुआ था जो भी हुआ हो मैं यहां से निकलता हूं जो भी तरफ जा रहे हो दो लाशे कंडर के पास मिलिये मैं जा और दे भाई साब के लेका रास्ता की दर है यहां से बाए जाना आगे से दाए जाना ओपर मिल जाएगा आपको इस बारे में किसी को कुछ मत बताना और मेरे आने तक तु घर पर ही रहना थे क्या जा अरे तु जा ना चल जा और कितनी दुख और तकलिद देखनी पड़ेगी प् चाहिए कहते हैं प्याराक का दरिया है और डूप कर जाना है बचारा तुमारा भोला प्रेमी समाच सेवा के इरादे से खंडर आ रहा है रस्ते में उसकी लाश किरेगी ए पापी राजा ने तेरा क्या बिकाड़ा है राजा को छोड़ दे उसकी लाश किरने के बाद हम दो आरे दोस्तों के साथ फिर दोनों खतम कर न्यूज में पेपर में हेड्लाइन यही की घरवालों के विरोत करने पे प्रेमी जोड़े ने आत्महत्या कर ली ऐसा आएगा फिर मैं आराम से दूसरी लड़की को देखूंगा कैसा लगा डिया है चुपला वारेस तू कितना ब तो मेरा नाम बतल देना है हलो सुनो कोती राजा दुर्ख से निकल चुका है वो जो है ना खंडर से जिन्दा पार नहीं होना चाहिए सिर्फ लाश वहां से आनी चाहिए मेरा बच्चा यहां रहता है इसलिए मिलने के लिए आए है चाहिए बेटी ओ बेटी कुछ मदद करोगी आपको कौन चाहिए आप लोग जाए यहां से माजी सुनो बेटी वह फोटो देखना बेटी यह मेरे राजा बेटा का है कौन है यह में से नहीं चानती वो किले पर करता है ना मेरा बेटा दना तू जिससे टीवी पात कर रे थी वो ही मेरा बेटा है आप लूग राजा की क्या लगते है वह हमारा बेटा है मैं उसकी माँ हूँ यह उसकी पिता है ओ वह आपका बेटा है अब यादा है आपको नहीं बेटी बच्पन में घर चोड़कर माजी मैं भी राजा को पूछते हुए यहां ही हूँ उसे फोन कर रही हूं लगी नहीं रहा एक मिनिट देखें रिसीवी नहीं कर रहा है चल यह ढूंगते हैं हाँ चला चला वो राजा कितना बड़ा कमीना है यह मैं जानता हूं मेरी बच्ची को मुझे वापिस दिलवादो साथ आप कैसे कह सकते उसे राजा नहीं किटनाइप किया है कैसे कहूं क्या कहूं उसने हम सब के सामने कहा था कि वो हमारी बच्ची से प्यार कرتा है इसी लिए अब वह हमारी बच्ची को भगा कर ले गया है राज आव ऐसा इनसान नहीं है आपकी बेटी कहीं गयी होगी आ जाईगी अरे आपको को सके बारे में कोई जानकारी नहीं स वो कितना बड़ा चोर है ये मैं जानता हूँ एक मिनट रुकिए हाँ सर बूलिये राजा कहा है तो खंडर की तरफ जा रहा हूँ कंडर की तरफ क्यों वहाँ कोई जोडी लवर की लाशे पड़ी है जाकर देखो ऐसा मेरे फोन पर फोन आया था सर पताने किसका फोन आया था इसलिए मैं बॉडी लेने के लिए जा रहा हूँ ऐसे काम पे जाने से पहले तुम्हें हमें बताना चीए दाना राजा सारी सर अगली बार में इस बात का ध्यान रखूँगा कभी भी आगे अगर ऐसे घटना होती है तो पहले मैं आपको इंफर्म करूँगा राजा समल के तुम खंडर पहुचकर वहा के पुली स्टेशन जाना उनकी मदद लेना ठीक है सर बी केरफुल अब बोलिए राजा ने अभी बताया दुर्ग के खंडर में दो लाशे पड़ियों ने लाने गया है तुम्हें पता है ना वो जगा डेंजरेस है समाज के लिए अपनी जान देने के लिए तयार रहता है वो राजा किन्ही अंजान लोगों के लाशों को इतनी इज़त देने वाला ऐसी बेज़ती वाला काम कभी नहीं कर सकता कोथिय राजा हमारे देश की शान है शान अरे तुम्हें उसकी सच्चाई के बारे में क्या पता है मैं सच कह रहा हूं और तुमूसी की तारीफे किये जा रहे हो हां पतानिया आपको उस पे इसना बरोसा क्यों है आप उसके खिलाब कम्पलेंट लेते हो या नहीं चिलाने के लिए तुम्हारा सस्राल नहीं है अगर डावट क्लियर करना है तो खंडर चले जाओ वह सब पता चल जाएगा समझें अ चोटू क्या हुआ रो क्यों रहे तू हमारे राजा भीया को राजा भीया क्या हुआ राजा को यह राजा के मता पिता जी है उससे मिलने के लिए बहुत दूर से आया है आजूब बस्टेंड उतर कर मेरे और राजा भीया के सामने से किसी और की लाश के लिए क्यों गय दी दी मुझे रोना आ रहा है मैंने ऐसा कॉन सा पाप कर दिया मेरा बच्चा मुझसे दूर जा रहा है पता नहीं मेरा बच्चा कब मिलेगा आजाएगा माची हम अब और इंतसार नहीं करेंगे जह राजाग है वही चल्ड़ी चल्ड़ी कैसा लगा हमारे मिलन का स्पोर्ट बैतावा पानी संगीत सुनाते हुए पक्षी और धीरे धीरे चलती थंडी हवाय है सुहागराद मनाने के लिए इससे अच्छी जगा और कहा होगी यहाँ सुहागराद नहीं होगी तेरा श्राद होगा बागो बागो कहां बागोगी गब रहे नहीं माची सब ठीक हो जाएगा राजा आपको मिली जाएगा बागो जाएगा बागो जाएगा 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 हुँ हुड हुई ह kleinen आप हुआ should ुई हुआ एई, भागो, भागो, तुम खुद से मेरे पास आओगी, तो क्या मसा आएगा, क्या है ना, मुझे शेर की तरह शिकार करके खाना बहुत पसंद है, देखो, मेरे पास मताना, क्यों जाने मन, क्या करोगी, राजा आएगा तो तुझे सिंदा नहीं छोड़ेगा, तु अभी यही सबना देख रही है, राजा आएगा, वैसे अब तक तो उसकी लाश भी गिर गही होगी, पगा, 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 किरा रिया, किरा रिया, किरा रिया, किरा रिया, किरा रिया, ढून उसको, किरा रिया, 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 क ग्रिटित अंगाई उर फिर डोगाई अगाई भाह अग, स्वाई अğुगाई ओर अगाई अगाँ झाल यहाँ वहाँ वहाँ जाओ जाओ कहा जा हुए इच्वेन कि अपलने कि अपलने कर दो जब होगा है कर दो अजकी हुए जैसे दिए लें अक्राइए। आर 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 आराँ कर दो दो अग हुए कर दो बस दिएक, ले खिएक्दगा की आरे लुए वो जो जारे खिएक पूल ज़ो को ब जडने मेरे राजा को बचा लूगा ए इधरा ए इधरा ए सुहागराद मनाने के लिए इसे अची जगे हो सकती है क्या आ आ ना प्लीज बस एक बार मेरी प्यास मुझा दे फिर में तुझे छोड़ दूँगा मेरे चीते जी मेरा शरी तुम्हें कभी नहीं मिलेगा एक बार तु मेरी हो जाए फिर तु जी है या मरे उससे मुझे क्या मतलब सुन मैं तुझसे पहले ही कह चुकी हूँ ये शरीर और ये दिल सिर्फ और सिर्फ मेरे राजा कही है तुझ जैसे शैतान को इस दुनिया में जिन्दा नहीं रहना चाहिए आ आ ना ए तु पागल हो ये क्या ले बुझा ले अपनी प्यास खंडर में दो लाशे पढ़ी है या फिर किसी ने सुसाइट किया है ऐसी कोई खबर हम तक नहीं पहुची राजा मेरे नंबर पर एक कॉल आया था हमारे बड़े साब ने का कि आप से आके मिलने हैं इसलिए मैं यहां पर आप से मिलने के लिए आया हूँ मेरे साथ चलिए वहाँ पर दो लाशे पढ़ी हैं तुम्हारी बातों से मुझे ऐसा लग रहा है तुम्हारे फोन पर जो कॉल आया था वो एक फेक कॉल था इन दोनों बातों से मेरा कोई मतलब हो भी सकता और नहीं भी हो सकता सर एक बार चल कर देख लेते हैं सामने वाले ने मुझे कर विश्वास करके फोन किया कि वहां पर दो लाशे पढ़ी हैं आके ले जाओ आल राइट मैं चलता हूं तुम्हारे साथ यहां क्या हुआ तुम्हें कुछ देखा है क्या दोनों लड़ रहे थे हमारे पहुचने से पहले ही वो लोग गिर गये चलो उधर देखते हैं कहां उधर सामने कि अपते हैं कि वहाले में पहले हैं कि वा दोनों कि कि वहां को लुम्हें प्राइब यह कि चुशप है लुशप है लुश्टार्ग आपना के लुशप है। फूर फूर्ण करना ए나라 करना एंज कर दो डिन सरे दोर्ण करता है क्रफ़ास कर दो चाल ुट क्रवल क्रेंज कर देन खुआ झालुआर उसे दो कर दो भीता, जालुआर वारा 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 उनुटार जालुटा जढलोल करदोफ, जालुआर आलुटा जपनी हम दोने लोहा उन्या वारा म।धि कंछी आखेज को आखेज को लो कम लिए कम ली थलाज टूसे हैतों मुझे क्यों रोक रहा हूँ वो मेरी बैटी है साब राजा माझे संबल कर माझे माझे लिखे राजा वो लिखे राजा राजा कमले कमले मेरे बच्ची तूने क्या क्या मुझे से घंटी हो गई मेरी मझे मुझे नहीं पता था कि तु ऐसा करेगी कैसी किस बता मेरी पापी कमले तेरी मजे से बरिये तूने जाली मेसी बाबोजी मैपको सच बता थाओ कमली मुझे से बहुत प्यार करती थी लेकि ये सद्ध करती थी यह जानता तो अबबुजी में आपको सच बोल रहू हुँ यह पुझे क्याती रही बर मैंने इसकी नहीं सुनी और यह देखो पेरी बेटी मर चुकी है तो तुझे जिंदा रहने का क्या है तू भी चला जाओ इसका लादा मिया मीटाओ तुमने क्या कर दियाक है तूमने क्या कर दीया कैदा परमेडे जानिए इसलिए उसे भी मर ना होगा यह तुमने क्या कर दिया कभली पेर मेर प्लाइटा जो अरे माजी हुआ थो पाने जोटियों माजी कमली मैरी बच्चे यह कौन है अरब पापी तुरे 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 ता माजी को भी मार डाला तो क्या यह तुमारा दमाद साप इसे ही साथ करी कमली की शादी होने वाली तो यह कमीना मर गया अच्छा ही हुआ यह हमारी वांटेड लिस्ट में था तुम्हें पता है इसने कितनी लड़कियों की जिंदगी बरबाद की है शादी का वादा करके लड़कियों को अपने साथ ले जाकर उनकी इज़त लूटकर उनको मार देता था तारीफ के काबिल काम किया तुमारी बच्ची ने माजी एक बात कहूं राजा को गुने गार ठेराके तुमने बहुत बड़ी गल्ती किए राजा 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 बाद इसको पॉस्ट मॉड़क ले ले जाओ और पबली को यहां से क्लियर करो माजी देखे राजा आगया राजा देख देखा राजा राजा देखा देखा राजा तुम्हे कुछ हुआ तो नहीं न देखो माजी और पाबुजी मैं बजपन में घर छोड़कर भागया था उसके लिए महीं माफ कर दो बहा राजा बेटा गया तू कहा था तू मुझे माफ कर दो बाबा तुम्हे मालूम दाना पागल हूँ इसलिए मुझे ठरा देते तुम्हे क्या जरूरत थी उनसे उलजने की मैंने उनसे नहीं का अगर तुम्हे खाई में करकर कुछ हो जाता तो तो क्या करते मुझे अपनी जान की परवा नहीं है मैडम अज़ा क्यों तुम्हें अपने जान नहीं जाओंगा मैं अपनी जान देने हाँ आया था तो हाज यहां के लोगों ने मुझे अपने सिर पर बढ़ बढ़ाया है अब जिएँगा भी यहां और मरूंगा भी यहां मैंने तुझे गलत समझा मुझे माफ कर दे सचे मन से मुझे तेरी बात मान लेनी चाहिए थी मुझसे गलती हो गई राजा तेरा जब मन चाहे मेरे घर चले आना आज तुझे तेरे अपने मिल गए है फिर भी मेरे घर में तेरा इंतजार रहेगा चल घर चल बेटा चल मालिक मैंने आपका घर का नमक खाया है और वों मैं कभी नहीं भूलूँगा आज मैं और तुम अलग हो जाते आप कभी फिर ऐसी बात मत करना मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ आज तुमने जो इंसानियत दिखाई है उससे मेरा प्यार दुगना हो गया तुम अच्छे इंसान हो राजा तुम हमेशा सब के बारे में सोचते हूँ इसलिए मैं तुमसे शादी करना चाहती हूं राजा मैं उस लाइक नहीं हूं पताने में और कितने दिन जी हूंगा लेकिन मेरे नाम के साथ अपना नाम जोड़कर संसार बसाने की मुझसे उमीद मत रखना सारे हालातों और सारी तकलीफों का सामना करते हुए हमारे इस कोथी राजा उर्फ मंकी मैं ने अपना संगर्श जारी रखा और उनका ये संगर्श आज भी जारी है मुझसे कुछ नहीं होगा मैं कुछ कर नहीं सकता खुद को नाकारा समझ कर आत्महत्या के प्रियास करने वाला व्यक्ति आज अपने टैलेंट को पहचान कर पूरी दुनिया का दिल चीज़ चुका है सच कहूं तो इस दुनिया में जो साथ फेमस रॉक क्लाइमर्स हैं उनमें से एक हमारा कोथी राजा भी है इसलिए आज पूरे भारत को उस पर गर्व है मुझे करनाटक की मिट्टी में ही मरना है कई नए कारनामे कर दिखाने है हजारों सालों तक मुझे इत्यास का हिस्सा बन कर रहना है यही उसका सपना है हमारा यह कोथी राजा शादी करके दो बच्चों का बाब बनने की बज़ाए पूरे भारत का बेटा बन कर जीना चाहता है कोथी राजा ने अपने जीवन में कई कारनामे किये है लेकिन समय की कमी की वज़े से हम वो सारे कारनामे तो आपको नहीं दिखा सकते परन्तु हमने उनमें से कुछ कारनामे आपको दिखाने का प्रयास किया है हमारे इस प्रयास के पीछे आपका सपोर्ट रहेगा ऐसी हमें आशा है कभी ये मत सोचिए कि आप अपने जीवन में कुछ कर नहीं सकते आगे नहीं बढ़ सकते आत्महत्या कोई विकल्प नहीं है आत्महत्या महापाप है महापाप मौत को हरा कर हर कोई आगे बढ़े यही हमारी कोशिश का एक हिस्सा है कर दो आत्महत्या महाप आत्महत्या कोशिश कर दोचिए